Good evening everyone, और सभी लोग कैसे हैं यार, जल्दी से मुझे बता दो। मैं आप लोगों के लिए एक नई सीरीज लेके आ गया हूं, pathfinder series, जिसका है आज एपिसोड वन। ये सीरीज क्या करेगी यार, आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने में मदद करेगी, मोटिवेट करेगी, मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको रास्ता दिखाएगी। तो यार आज मैं आपके लिए फर्स्ट एपिसोड में क्या लेके आया हूं, मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी क्वालिटीज Elon Musk की जो कि इस समय पे दुनिया में one of the richest persons में आते हैं, जो कि आपको भी लाइफ में मदद कर सकती हैं। देखो यार, Elon Musk is not famous because he is one of the richest person, but he is famous because of his qualities, because of his work ethic, because of his growth. जिस रेट से उन्होंने ग्रो किया है, जिस रेट से उन्होंने लाइफ के अंदर चीजों में ग्रो किया है, या ये कह दो जिस तरह से एक्सेलरेट किया है, उतना रेट ऑफ ग्रोथ नहीं देखा जाता आमतौर पे। He is not a common person, वो एक आम आदमी नहीं है यार। वो इतने ज्यादा मेहनती हैं कि उनकी मेहनत की मिसालें दी जाती हैं। He is somebody that you can look up to for working really really hard. तो यार वो कुछ समय पहले वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन बन गए थे जेफ बेजोस को बीट करके, and constantly he is in the top two और थ्री, ठीक है, टॉप दो तीन में ही वो रहते हैं। He has so much of a wealth, लेकिन the best thing is कि उनकी गिनती या उनका एग्जाम्पल उनके पैसे के लिए नहीं दिया जाता, उनकी क्वालिटीज के लिए दिया जाता है। तो क्या ऐसी क्वालिटीज हैं? पहली चीज यार, he is very very competitive, और वो लाइफ में होना होता है यार। देखो, अगर आप नंबर वन बनना चाहते हो ना, तो आपसे ज्यादा कॉम्पिटिटिव कोई नहीं होना चाहिए। नंबर वन बनने के लिए आपको क्या करना है, आपको बेटा सेकंड को भी इतने मार्जिन से पछाड़ना है कि कोई आपकी टक्कर ना ले पाए। एक बार Elon Musk के कॉलेज में उनका 98% मार्क्स आया और उनके फ्रेंड का 97%, but still he was unhappy क्योंकि ये मार्जिन बहुत छोटा था। तो बेटा इस तरह की कॉम्पिटिटिवनेस आपको अपने अंदर लानी है। बहुत सारे बच्चे लाइफ के अंदर सैचुरेट हो जाते हैं, लाइफ के अंदर सेटिस्फाई हो जाते हैं कि यहां तक आ गए बहुत है अपने लिए। ना, कभी भी सेटिस्फाई मत होना, हमेशा ड्रीम करना और आगे जाने का। अगर आप फर्स्ट भी हो तो भी बेटा फर्स्ट रहने के लिए लाइफ के अंदर बहुत मेहनत लगती है। हमेशा ध्यान रखना, सफलता कभी भी मंजिल नहीं होती, सफलता हमेशा रास्ता होता है। तो आपको हमेशा चलते जाना है, आप रुक नहीं सकते हैं, आपको आगे ही आगे बढ़ना होगा। उनकी दूसरी एक तरह से क्वालिटी है डिटर्मिनेशन। वो इतने डिटर्मिन्ड है यार कि 18 घंटे 20 घंटे एक दिन में काम करना उनके लिए बहुत ही आम बात होती है। एक बार उन्होंने अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया दिन भर 24 घंटे काम करके। अब आप सोचो यार, बर्थडे पे हम लोगों के सपने क्या होते हैं कि दोस्तों से मिलेंगे, पार्टी करेंगे, बाहर खाना खाएंगे, गिफ्ट मिलेंगे, and he was working 24 hours a day डेडलाइन मीट कराने के लिए। That is the quality that he possesses. जब उनकी प्लेट पे कोई टास्क होता है, उनके पास कोई डेडलाइन होती है, then nothing is more important than his work, nothing is more important than meeting that deadline. इसके अलावा बच्चों वो रखते हैं अपने लिए बहुत ही इंपॉसिबल डेडलाइंस। वो इंपॉसिबल डेडलाइन को चेज करते हैं, इसीलिए हम लोगों के पॉसिबल से बहुत आगे रहते हैं। अगर जैसे आप लोग सोचो कि आपको एग्जाम क्रैक करना है सिक्स मंथ्स में, लेकिन मैं बोलूं मुझे कोर्स कवर करके दिखाना है टू मंथ्स में, दैट इज समथिंग इम्पॉसिबल जो शायद एक परसेंट एस्पायरेंट भी नहीं कर पाएंगे, वन परसेंट भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन जब आप ऐसा इंपॉसिबल टारगेट लेके चलते हो और उसके अकॉर्डिंगली मेहनत करते हो तो डेफिनेटली आप बाकी के 99% एस्पायरेंट से ऑटोमेटिकली आगे हो जाते हो। बेटा हमेशा फोकस आपका ना एंड गोल की जगह होना चाहिए प्रोसेस पे। इनका फोकस है हार्ड वर्क पे, रेदर देन ये सोचना कि मैं किस तरह से अपने गोल्स को अचीव कर सकता हूं ना। प्रोसेस सही करो, मेहनत इतनी कर डालो कि ऑटोमेटिकली बाकी सभी से आप रेस के अंदर आगे हो जाएं। अगली चीज जो यार सक्सेसफुल लोगों के अंदर देखी जाती है, दैट इज क्विक डिसीजन। बहुत सारे लोग लाइफ के अंदर डिसीजन नहीं ले पाते, हमेशा सोचते रहते हैं बेस्ट क्या होगा। बेटा बेस्ट हो या वर्स्ट हो, डिसीजन लेना है इमीडिएटली, क्योंकि अगर लाइफ में आगे रहना है तो जो टाइम आप लूज कर रहे हो वो टाइम आपका कॉम्पिटिटर गेन कर रहा है। अगर आप ये टाइम लूज कर रहे हो ये सोच के कौन सी किताब से पढ़ूं, कौन से वीडियो को देखूं, कौन से टीचर को फॉलो करूं, तो जितना टाइम इन चीजों में वेस्ट कर रहे हो कोई ना कोई बच्चा उस टाइम को यूटिलाइज करके आपसे आगे निकल रहा है। तो आपको क्विक डिसीजन लेना है, गलत हो या सही हो अपने डिसीजन पे अड़े रहना है, उस पे खड़े रहना है। ऐसा नहीं कि डिसाइड करने में इतना टाइम लगा दें कि डिसीजन ले ही ना पाए। तो एक बार इन्होंने क्या किया यार, इनकी एक मशीन खराब हो गई, उसके लिए इन्हें एक पार्ट चाहिए था। अब अगर ये ऑर्डर करके मंगवाते तो कुछ दिन लगते, उतने दिन तक इनकी प्रोडक्शन नहीं हो पाती। इसीलिए इन्होंने क्या किया, प्राइवेट जेट से जाकर के वो पार्ट कलेक्ट किया। That is the kind of decision, the quick decision he takes. और ये सेम डे उस पार्ट को लेके आया और अपनी फैक्ट्री को रनिंग रखा। और मैं बताऊं बेटा, जो मैं आपको डेडलाइन की बात बता रहा था, डेडलाइन में ऐसा इनका एग्जाम्पल है कि एक बार इनकी गाड़ियों की प्रोडक्शन कम हो गई और प्रोडक्शन कम थी, डिमांड ज्यादा थी, तो इन्होंने तीन महीने में पचास हजार टेस्ला कार्स प्रोड्यूस करके डिमांड को मीट कराया। That is the kind of work ethic that he has. तो बेटा इनको यह बोला जाता है कि इनकी डिक्शनरी में कांट जैसा वर्ड ही नहीं है, इनको कोई टास्क दो, he will definitely do it without having any knowledge of space vehicle, rocket science के बारे में कुछ ना जानते हुए he is running a rocket company called as the SpaceX. अगर ये इंस्पिरेशन नहीं है तो क्या है बेटा? इनका ये मानना है कि कॉलेज की डिग्री से आपकी जो नॉलेज है वो नहीं बढ़ती है। अगर आपको असली नॉलेज लाइफ के अंदर गेन करनी है तो आपको खुद से एफर्ट मानना पड़ेगा। इसीलिए बहुत बार ये लोग अनक्वालिफाइड लोगों को भी हायर करते हैं। If they have the required knowledge, they might have gained it through the lectures, they might have gained it through the books, लेकिन उनके पास रिक्वायर्ड नॉलेज होती है। तो इन्होंने रॉकेट साइंस की नॉलेज अपनी डेवलप की है किताबों से, और आज की डेट में one of the most successful rocket science की कंपनी चला रहे हैं और ऐसी डोमेन में काम कर रहे हैं यार जिसमें लोग सोचते थे कि यहां तो सरकारी कंपनियां ही काम कर सकती हैं, ये नहीं कर सकते। तो यहां इन्होंने प्राइवेट रॉकेट कंपनी बिल्ड कर दी, जहां लोग कहते थे फोर्ड जैसी गाड़ी है बेटा, है ना, और इसके अलावा भी जैसे वोक्सवैगन है, इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियां स्टैब्लिश्ड हैं, कोई और कंपनी कहां टिकेगी। इन्होंने 10 से 15 साल के अंदर अंदर tesla को उस ऊंचाई पे पहुंचा दिया कि आज इनकी गाड़ी हाई डिमांड में है। तो बेटा अगर यहां से आपको समझ आता है, अगर आपके अंदर will power है, सेल्फ बिलीफ है, तो आप कुछ भी कर सकते हो। अगर आप ये मान लो कि आप कर सकते हो और आप ठान लो कि आपको करके दिखाना है, तो कोई चीज इंपॉसिबल नहीं है। दुनिया उस चीज को इंपॉसिबल कहती है जो उनसे नहीं हो पाया, लेकिन जिस दिन आप कर दिखाओगे वो चीज उस दिन पॉसिबल हो जाएगी। तो दूसरों की मत सुनो कि क्या पॉसिबल है और क्या नहीं है, आप डिसाइड करो आपके लिए क्या पॉसिबल है और क्या नहीं है, और इंपॉसिबल को भी पॉसिबल बना दो, क्योंकि इंपॉसिबल के अंदर भी होता है I am possible. तो बेटा ये सारी क्वालिटीज अगर आप भी अपने अंदर इनकलकेट करते हो, मैं ये नहीं कहता आप Elon Musk जितने सक्सेसफुल बनोगे, ज्यादा बनोगे, कम बनोगे, लेकिन हाँ लाइफ में बहुत आगे बढ़ जाओगे, ये पक्की बात है। तो ये सारी क्वालिटीज हैं इन एक्सट्रीमली सक्सेसफुल पर्सन के अंदर। He is an inspiration for the youth, an inspiration for the engineers and an inspiration for the whole world. तो ये सारी चीजें आप भी सीखें, अपनी लाइफ में आजमाएं और फिर मचा दें, ठीक है। तो बच्चों मैं आपको अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम है ankit goyal। मेरा गेट में दो बार ए I R one रहा है 2014 और 18 के अंदर। मैं आज तक 2 लाख से ज्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं। मुझे प्रेसिडेंट की तरफ से गोल्ड मेडल दिया गया जब मेरा ग्रेजुएशन पूरा हुआ, और मैं Unacademy में एज अ डायरेक्टर वर्क कर रहा हूं फॉर गेट डिपार्टमेंट। और बेटा मैं इन चीजों के लिए प्राउड नहीं हूं, मैं प्राउड हूं ये जो चैनल काम कर रहा है, ये जो चैनल बच्चों तक एजुकेशन पहुंचा रहा है, दैट इज अनपैरेलल्ड। ऐसा ना कभी पहले हुआ और ऐसा ना ही शायद कभी आगे होगा। लेकिन अगर आपको हमारे फ्री इनिशिएटिव से जुड़ना है तो मैं कहूंगा सिर्फ यूट्यूब तक ना रोकें खुद को, हमारे साथ Unacademy ऐप के माध्यम से भी जुड़ें। तो Unacademy ऐप आज ही इंस्टॉल करें और हमारे फ्री इनिशिएटिव्स को एंजॉय करें simply by unlocking them using the code Ankit ESE। इसके अलावा मेरे बच्चों मेरा मशीन्स का कोर्स आने वाला है प्लस पे, जिसके अंदर 160 घंटे से ज्यादा का कंटेंट है, डेली असाइनमेंट है, हर संडे टेस्ट लिया जाएगा और सारे के सारे डाउट्स भी आंसर किए जाएंगे। ये अगर आपको कोर्स मुझसे पढ़ना है तो जल्दी से Unacademy आ जाओ 14 से पहले, और आते वक्त कोड लगा देना अंकित ESE, जिससे डिस्काउंट भी मिलेगा, मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी और बहुत सारे अधिक बेनिफिट्स आपको दिए जाएंगे। और आपके कहने से हमने फी हाइक को भी रोक दिया है बच्चों, तो जल्दी से जल्दी आ जाओ। बस कोड याद रखना, नारा एक ही होना चाहिए, Ankit ESE, और इस कोड से आपको मिलेगा इमीडिएट 10% डिस्काउंट और मेरी पर्सनल गाइडेंस। और इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं, जहां पे कि मैं आपको सभी वीडियोस के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं, लगातार आपसे वीडियोस शेयर करता हूं और साथ ही साथ मैं आप लोगों तक लेक्चर के नोट्स भी पहुंचाता हूं। सो थैंक यू एवरीवन, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड से शेयर करना, और अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुनाह कर रहे हो मेरे भाई, जल्दी से सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन दबा दो ताकि आपको नोटिफिकेशन आते रहें। और अगर कुछ अच्छा सीखने मिला तो शेयर करने में मत घबराना, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Let's crack it.